एक और जहां पूरा देश आफ्ताब और श्रद्धा की घटना से सहमा हुआ है, तो वहीं दूसरी ओर उसी से मिलती जुलती वारदात बिलासपुर में भी सामने आई है, जहां बिलासपुर में भिलाई निवासी एक युवती की हत्या कर दी गई। इस सनसनीखेज हत्या का राज तब खुला जब कार में रखी लाश से बदबू फैलने लगी। मौके पर पहुंची पुलिस ने हत्या करने वाले मेडिकल स्टोर संचालक युवक को पकड़ लिया है। हालांकि अभी हत्या के कारणों का पूरा पता नहीं चल सका है। प्रारंभिक जांच में प्रेम और रुपयों के लेन देन की बात सामने आई है।
सेक्टर सात भिलाई निवासी 24 वर्षीय प्रियंका सिंह बिलासपुर में रहकर पढ़ाई कर रही थी। वो बिलासपुर टिकरापारा मन्नू चौक स्थित हॉस्टल में रूम लेकर रहा करती थी, जहां वो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रही थी। प्रियंका पिछले चार दिनों से गायब थी, जिससे परेशान होकर परिजनों ने कोतवाली थाने में उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी, जिसके बाद इस मामले का खुलासा हुआ। यहाँ हम आपको बता दें कि मन्नू चौक में रहने के दौरान प्रियंका का दयालबंद में रहने वाले और मेडिकल संचालक आशीष साहू की दुकान में आना जाना लगा रहता था। इस दौरान दोनों के बीच जान पहचान हुई और दोनों ने मिलकर शेयर मार्केट में पैसा लगाने का सोचा और उन्होंने पैसा लगा दिया। इस बीच जब प्रियंका को ज़बरदस्त नुकसान हुआ तो दोनों के बीच संबंध में खटास पैदा होने लगी और प्रियंका सिंह आशीष साहू पर पैसे लौटाने के लिए दबाव बनाने लगी, जिसके चलते दोनों के बीच काफ़ी विवाद हुआ। ऐसा बताया जा रहा है कि आशीष साहू और प्रियंका सिंह के बीच प्रेम प्रसंग थे, लेकिन पैसे के लेन देन के विवाद में दोनों की राहें अलग हो गई। प्रियंका ने आशीष साहू के प्रेम में पड़कर सत्रह लाख रुपए उसे दे डाले थे, लेकिन आशीष पैसे लौटा नहीं रहा था। जब प्रियंका बार बार अपने पैसों की मांग करने लगी तो तंग आकर आशीष ने उसकी हत्या ही कर डाली। आशीष साहू ने प्रियंका की हत्या करने के बाद शव को अपने ही दुकान में तीन दिनों तक छुपा कर रखा रहा और बताया जा रहा है कि एजेंसी में ज़्यादातर लोगों का आना जाना नहीं था, जिस वजह से किसी को कुछ भी पता नहीं चल सका। इस दौरान लाश की बदबू ना फैले इसके लिए आरोपी ने दुकान में रूम फ्रेशनर अगरबत्ती का उपयोग करना शुरू किया, लेकिन जब तीन दिन बाद बदबू अधिक उठने लगी तो उसने लाश को ठिकाने लगाने की योजना बना डाली और शुक्रवार रात उसने पॉलीथीन लाकर उसमें प्रियंका के शव को लपेट दिया और फिर अपनी कार की पिछली सीट पर उसे रख दिया। लेकिन फिर पता नहीं किस वजह से वह प्रियंका की लाश को ठिकाने लगाने की हिम्मत नहीं जुटा पाया, इसलिए उसने कस्तूरबा नगर के अपने घर के गैरेज में कार सहित प्रियंका की लाश को छुपा दिया।
लेकिन शनिवार दोपहर बाद आसपास बदबू फैलने लगी। बदबू फैलने लगी तो पड़ोसियों का ध्यान उस कार की ओर गया। फिर बात पुलिस तक पहुंची। पुलिस पहले ही आशीष पर संदेह कर रही थी। पुलिस ने हत्या के मामले में आशीष को गिरफ्तार कर लिया। प्रियंका सिंह हत्या के मामले में अगर नजर डालें तो ये किसी क्राइम पेट्रोल की स्टोरी से कम नहीं लग रहा है। आरोपी ने बहुत ही शातिराना अंदाज से प्रियंका की हत्या की है। आरोपी तो गिरफ्तार हो गया है और शिक्षकों के पीछे है। देखना है पुलिस या कार्रवाई किस तरह की जाती है।